Hello everyone, my name is Anish Vadhel और हम Head and Neck discuss कर रहे थे। देखो, सबसे पहले हम स्काल्प डिस्कस कर चुके हैं और फेस डिस्कस कर चुके हैं, उसके बाद क्रेनियल नर्व्स सारी डिस्कस कर चुके हैं। देखो, क्रेनियल नर्व्स ऐसा टॉपिक है ना कि वो फर्स्ट ईयर में ज़्यादा लोग पढ़ते नहीं हैं, पर देखो अगर आप पढ़ोगे ना तो आपको Head and Neck में आपकी जर्नी बहुत ही ईजी लगने लगेगी। मैंने क्रेनियल नर्व्स सारी के सारी अपलोड कर दी, पर बहुत कम लोगों ने देखी है और सही भी है, नाइन्टी परसेंट लोग अभी फर्स्ट ईयर में नहीं पढ़ेंगे, फिर आगे जाके पढ़ेंगे, और अभी करोगे तो आपको ही फ़ायदा है, ठीक है। और अब हम next important topic deep cervical fascia की तरफ चलते हैं। देखो, deep cervical fascia क्या है? डीप फेशिया जो नेक नेक को पूरी तरह से कवर करता है और इसको फेशिया कोलाई भी बोलते हैं, ये खास ध्यान रखना। देखो, और फेशिया कोलाई के मॉडिफिकेशंस क्या क्या है? सबसे पहले investing layer, फिर pre tracheal layer, pre vertebral layer, carotid sheath, buccopharyngeal fascia और फेरिंगोबेसिलर फेशिया। देखो, इसमें से तुम्हारे काम के कौन कौन से? एक investing layer बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पर अलग से एक शॉर्ट नोट क्वेश्चन आता है। फिर प्री ट्रेकियल लेयर और प्री वर्टिब्रल लेयर, इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ो, इसके ऊपर से अलग से कोई क्वेश्चन तो नहीं आता है, पर फिर भी अंडरस्टैंडिंग के लिए इंपॉर्टेंट है। और कैरोटिड शीट है, ये एक अलग से एसक्यू क्वेश्चन है, और इन दोनों को आपको स्किप करना हो ना तो कर दो, कोई बात नहीं, इसके ऊपर से अलग से ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं आता। देखो, कैरोटिड शीट क्या है? Investing layer, pre tracheal layer और प्री वर्टिब्रल लेयर मिल के फॉर्म करते हैं ना, उसको कैरोटिड शीट बोलते हैं, ठीक है। देखो, आज हम है ना investing layer ही डिस्कस करने वाले हैं, बाकी के ये तीन लेयर है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बन जाए ना इसीलिए। देखो, सबसे पहले investing layer स्टार्ट करते हैं। Investing layer नाम से ही पता चल रहा है कि ये किसी चीज़ को इन्वेस्ट कर रही है, ठीक है। तो सबसे पहले ये प्रेजेंट कहाँ है? देखो, ये प्लेटिज्मा मसल है, ये प्लेटिज्मा मसल superficial fascia में प्रेजेंट है, क्योंकि ये मसल ऑफ फेशियल एक्सप्रेशन है, और investing layer deep fascia का मॉडिफिकेशन है, तो ऑब्वियस सी बात है ये superficial fascia वाले मसल के डीप ही प्रेजेंट होगा, और ये पूरी नेक को सराउंड करेगा एक कॉलर की तरह, ठीक है। और देखो, ये पूरी नेक को कॉलर की तरह सराउंड करेगा तो ये रूफ में प्रेजेंट होगा, पर किस चीज़ के रूफ में? एंटीरियर और पोस्टीरियर ट्रायंगल्स प्रेजेंट है ना नेक में, जो इसके बाद हम डिस्कस करेंगे, उनकी रूफ में प्रेजेंट होगा, ठीक है। फिर देखो, investing layer के अटैचमेंट्स इंपॉर्टेंट है, बाकी सारी लेयर्स के अटैचमेंट्स ना भी पढ़ो तो भी चल जाएगा, ठीक है। देखो, अटैचमेंट क्या है? सुपर सुपीरियरली ऊपर कहाँ अटैच्ड है? देखो, एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्रूबेंस पे अटैच्ड है, ये ऑसिपिटल बोन पे प्रोमिनेंस है, ठीक है। वहाँ से दोनों साइड सुपीरियर न्यूकल लाइन निकलती है, ठीक है। वहाँ से मैस्टॉइड प्रोसेस और स्टाइलॉइड प्रोसेस, जो कि ईयर है ना उसके एग्जैक्टली पीछे जो प्रेजेंट है ना, एक थोड़ी सी प्रोमिनेंस फील होगी, उसको मैस्टॉइड प्रोसेस बोलते हैं। वहाँ पर वहाँ पर अटैच्ड है और फिर वहाँ से एक्सटर्नल अकॉस्टिक मिएटस मतलब ईयर समझ लो, ठीक है, वहाँ से डायरेक्ट बेस ऑफ मैंडिबल पे आ जाएगा, ठीक है। देखो ऐसे करके टच करते रहो, एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबेंस, फिर सुपीरियर न्यूकल लाइन, फिर वहाँ से मैस्टॉइड प्रोसेस, फिर एक्सटर्नल अकॉस्टिक मिएटस और फिर वहाँ से बेस ऑफ मैंडिबल, ठीक है। फिर आगे आके मैंडिबल पे एग्जैक्ट मिड लाइन पे फ्यूज हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इंफीरियरली कहाँ अटैच, देखो नेक कहाँ पर ख़त्म होगी, या जहाँ पर स्टर्नम बोन स्टार्ट हो जाएगी वहाँ पर नेक कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो वहाँ पर स्टर्नम मैन्यूब्रियम स्टर्नम मतलब स्टर्नम का ऊपर का पार्ट होता है ना, उसको मैन्यूब्रियम स्टर्नाई बोलते हैं। ये थोरेक्स में हम आगे और डिस्कस करेंगे। फिर वहाँ से आगे चलें तो उसके बगल में क्लेविकल प्रेजेंट है, उसके थ्रू एक्रोमियन प्रोसेस और फिर स्केपुला बोन के पीछे एक प्रोजेक्शन प्रेजेंट है जिसको स्पाइन ऑफ स्केपुला बोलते हैं, वहाँ पर अटैच्ड है, ठीक है। देखो ये सारी चीज़ें ना एक लाइन में प्रेजेंट है। अगर आपने कॉलेज में बोन्स या देखे हो ना तो आपको पता होगा, मैन्यूब्रियस स्टर्नम, फिर वहाँ से क्लेविकल, फिर वहाँ से एक्रोमियन प्रोसेस और फिर वहाँ से आगे चले तो स्पाइन ऑफ स्केपुला पे अटैच्ड, ठीक है। ये इसकी इंफीरियर अटैचमेंट। फिर एंटीरियरली ये सिम्फाइसिस मेंटाई, सिम्फाइसिस मेंटाई मतलब क्या होता है, देखो मैंडिबल है ना वो पहले दो सेपरेट बोन होते हैं, फिर वो हम छोटे होते हैं ना एक दो साल के तब फ्यूज कर जाते हैं, उसको हम सिम्फाइसिस मेंटाई बोलते हैं, जो एकदम बीच में प्रेजेंट होता है, वहाँ पर अटैच्ड होता है एंटीरियरली। और उसी के नीचे हायोइड बोन प्रेजेंट है, मतलब एग्जैक्ट नीचे नहीं, थोड़ी ज़्यादा नीचे प्रेजेंट है, वहाँ पर एंटीरियरली अटैच्ड है, ठीक है। फिर पोस्टीरियरली, पोस्टीरियरली लिगामेंट न्यूके और spine of C seven vertebrae पे प्रेजेंट है। देखो ये लिगामेंटम न्यूके क्या है, देखो एक लिगामेंट है जो वर्टिब्रेस के बीच में स्ट्रेच करता है और स्टार्ट होता है एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबेंस से और जाता है सी सेवन वर्टिब्रे तक, ठीक है। यहाँ पर उस इन्वेस्टिंग लेयर का अटैचमेंट, इसके अटैचमेंट थोड़े से इंपॉर्टेंट है तो आप ध्यान रखना। देखो नेक्स्ट हम ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ नेक समझते हैं, इसमें मैक्सिमम चीज़ें हमें समझ में आ जाएंगी। देखो ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ नेक लेंगे तो दो मेन मसल है नेक में प्रेजेंट है, वो है
sternocleidomastoid, दोनों साइड प्रेजेंट होगा और पीछे trapezius प्रेजेंट है,
ठीक है। देखो ये एक ही साइड लिख रहा हूँ, sternocleidomastoid और trapezius, ये मसल प्रेजेंट है। देखो sternocleidomastoid है ना वो एंटीरियर लेटरली प्रेजेंट है और trapezius है वो पोस्टीरियर लेटरली प्रेजेंट है। इन्वेस्टिंग लेयर इस मसल्स को कवर कर डालेगी, ठीक है।
देखो इन्वेस्टिंग लेयर ने मसल्स को कवर कर लिया।
फिर देखो ये ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ नेक है तो सबसे पीछे क्या प्रेजेंट होगा, सबसे पीछे वर्टिब्रे प्रेजेंट होगा। देखो एक मिनट वर्टिब्रे ड्रॉ कर लूँ।
ये वर्टिब्रे है, ठीक है। वो वर्टिब्रे को कवर करेगी प्री वर्टिब्रल लेयर। और यहाँ पर एक कंफ्यूजन ये भी आता है कि वर्टिब्रे प्री वर्टिब्रल लेयर नाम मतलब वर्टिब्रे के आगे ही नहीं प्रेजेंट होगा, ये पूरा वर्टिब्रे को कवर करेगा, ठीक है। ये प्री वर्टिब्रल लेयर है। यहाँ पर और भी मसल्स प्रेजेंट हो गए, यहाँ पर स्केलिनियस, एंटीरियर, मीडियस, वो प्री वर्टिब्रल लेयर हम डिस्कस करेंगे ना अच्छे से, तब डिस्कस करेंगे। ये investing layer है, ठीक है, ये मैं लिखना भूल गया था, अब ध्यान रखना।
फिर वर्टिब्रे के आगे चलेंगे तो वहाँ पर ईसोफेगस प्रेजेंट है, फिर उसके आगे ट्रेकिया प्रेजेंट है और उसके आगे थायराइड ग्लैंड प्रेजेंट है। ठीक,
देखो ये क्यों इंपॉर्टेंट है अभी पता चल। देखो अभी प्री ट्रेकियल लेयर है जो वो ट्रेकिया के आगे मतलब थायराइड ग्लैंड को पूरी तरह से कवर करेगी।
ठीक है, यह है प्री ट्रेकियल लेयर।
और देखो तीन लेयर हम डिस्कस कर लिए, एक investing layer, pre vertebral layer और प्री ट्रेकियल लेयर, ठीक है। अब कैरोटिड शीट कहाँ प्रेजेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट कैरोटिड शीट ये प्री ट्रेकियल लेयर है ना, मतलब थायराइड ग्लैंड, उसके पोस्टीरियर लेटरली प्रेजेंट है, ठीक है, कैरोटिड शीट है ये। और देखो मैंने पहले भी बोला था कि ये कैरोटिड शीट है वो तीन लेयर के मिक्सचर से बनती है, एक investing layer, फिर प्री वर्टिब्रल लेयर और प्री ट्रेकियल लेयर। ये तीनों लेयर मिलके कैरोटिड शीट फॉर्म करती है, ठीक है। कैरोटिड शीट में अंदर और स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे जो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी इतना ध्यान रखो, कैरोटिड शीट तीन लेयर के मिक्सचर से बनती है, एक investing layer, pre tracheal layer और प्री वर्टिब्रल लेयर, ठीक है। ये ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ नेक था। अब investing layer दो ग्लैंड्स को एनक्लोज करेंगी, एक है पेरोटिड ग्लैंड और दूसरी है सबमैंडिबुलर ग्लैंड। देखो सबमैंडिबुलर ग्लैंड का ना बहुत ईजी है, इसीलिए इसको पहले देख लेते हैं। देखो इसके लिए कोरोनल सेक्शन लेना होगा, ये हायोइड बोन है, ठीक है। देखो मैंने डायग्राम्स बीडीसी में थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड दिए हुए हैं, मैंने वो डायग्राम सिलेक्ट किए जिससे आपको इजीली समझ में आ जाए और आप एग्जाम में भी उसे ड्रॉ कर सको, ठीक है। और ये मैंडिबल है, कोरोनल सेक्शन है तो मैंडिबल कट सेक्शन में ऐसा ही दिखेगा, और मैंडिबल को मैंडिबल जैसा दिखने के लिए हम टीथ ड्रॉ कर देते हैं। मैंडिबल, देखो सब मैंडिबुलर ग्लैंड मतलब मैंडिबल के नीचे प्रेजेंट होगी, मतलब यहाँ कहीं पर सब मैंडिबुलर ग्लैंड प्रेजेंट होगी। देखो हायोइड बोन से investing layer आएगी, वो दो पार्ट में स्प्लिट हो जाएगी, ठीक है, दो पार्ट में स्प्लिट हो जाएगी और सब मैंडिबुलर ग्लैंड को इनक्लोज करेगी, ठीक है। ये सब मैंडिबुलर ग्लैंड है।
देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये डायग्राम्स आप एग्जाम में ड्रॉ कर सकते हो, ये स्कीमेटिक डायग्राम है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे और ये ड्रॉ करना बहुत ईजी भी है, ठीक है। ये कोरोनल सेक्शन हो गए। फिर इसके बाद पैरोटिड ग्लैंड, पैरोटिड ग्लैंड का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है तो इसको थोड़ा ध्यान से समझ। देखो सबसे पहले ये जाइगोमेटिक आर्च है, ठीक है, आराम आराम से पढ़ो, हो जाएगा, बहुत ईजी है, इतना कुछ टफ नहीं है। ये जाइगोमेटिक आर्च कहाँ प्रेजेंट होगा? जाइगोमेटिक बोन प्रेजेंट होती है, ठीक है, वहाँ से सेक्शन लिया हो तो जाइगोमेटिक आर्च प्रेजेंट होगा।
और यहाँ पर टिम्पेनिक प्लेट प्रेजेंट है। और देखो
investing layer इन दोनों के बीच में ऐसे प्रेजेंट होगा,
ठीक है।
देखो इस फिगर को समझना है ना तो ऐसे समझो कि आप फेस को साइड में से देख रहे हो, एग्जैक्ट साइड में से देखोगे ना तो ऐसा लगेगा। और इन दोनों लेयर्स के बीच में पैरोटिड ग्लैंड प्रेजेंट है, ठीक है। देखो अगर आप ये देख रहे हो ना तो आपको पैरोटिड ग्लैंड के ऊपर क्या प्रेजेंट है वो भी पता चल रहा है, टिम्पेनिक प्लेट उसके ऊपर प्रेजेंट होगी, जाइगोमेटिक आर्च प्रेजेंट होगी, ठीक है। पर देखो वो अभी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, वो पैरोटिड ग्लैंड हम अलग से डिस्कस करेंगे तब मैं बता दूंगा। देखो ये superficial layer form की है, investing layer दो पार्ट में स्प्लिट हो चुकी है, वो superficial layer form करेगा।
और deep layer, ठीक है। ये superficial layer है ना, इसको पेरोटिडो मेसेट्रिक फेशिया भी बोलते हैं, पेरोटिडो मेसेट्रिक फेशिया, ठीक है।
superficial layer में एक क्लिनिकल इंपॉर्टेंट है कि देखो अगर पैरोटिड ग्लैंड में मम्प्स हो जाए तो पैरोटिड ग्लैंड की साइज इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, और पैरोटिड ग्लैंड की साइज इंक्रीज होगी पर ये फेशिया इसको आगे की तरफ ग्रो नहीं होने देगा। अगर फेशिया अगर इसको आगे की तरफ ग्रो नहीं होने देगा तो ये बहुत ही पेनफुल होगा। इसके क्लिनिकल में लिख दूँ मम्प्स, मम्प्स आर पेनफुल, ठीक। ये अच्छे से हम पैरोटिड ग्लैंड में डिस्कस करेंगे, अभी मैंने शॉर्ट में बता दिया, ठीक है। और देखो एक यहाँ पर deep layer है ना, वो कंडेंस होके एक लिगामेंट फॉर्म कर देगी, उसका नाम है स्टाइलोमेंडिबुलर लिगामेंट।
देखो ये
स्टाइलोमेंडिबुलर लिगामेंट क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये पैरोटिड और सब मैंडिबुलर ग्लैंड को सेपरेट करेगा।
Separates parotid gland from submandibular gland, submandibular.
ये मैंने सब मैंडि सॉरी स्टाइलोमेंडिबुलर लिगामेंट एक डॉट के लिए फॉर्म में इसीलिए फॉर्म की, शो किया है क्योंकि ये ऐसे स्ट्रेट प्रेजेंट है और हमने यहाँ से सेक्शन लिया है तो ये सिर्फ एक डॉट की फॉर्म में दिखाई देगा। देखो ये सेपरेट कैसे करेगा, क्योंकि यहाँ पर है ना सब मैंडिबुलर ग्लैंड प्रेजेंट है, ठीक है। और ये स्टाइलोमैंडिबुलर लिगामेंट इन दोनों के बीच में प्रेजेंट है, इसीलिए ये इन दोनों को सेपरेट कर रहा है, ठीक है। ठीक है, ये ध्यान रखना, इन्वेस्टिंग लेयर दो ग्लैंड्स को इनक्लोज करेगी, एक पेरोटिड ग्लैंड और एक सब मैंडिबुलर। फिर और क्या इनक्लोज करेगी इन्वेस्टिंग लेयर? दो स्पेसेस भी फॉर्म करेगी, एक है सुप्रास्टर्नल स्पेस और दूसरी है सुप्रा क्लेविकुलर स्पेस। देखो सुप्रास्टर्नल स्पेस होती है ना, उसको हम बर्न स्पेस भी बोलते हैं। देखो सुप्रास्टर्नल स्पेस मतलब
ये स्टर्नम हो गए
ये क्लेविकल हो गए, ठीक है। ये स्टर्नम का ऊपर का पार्ट है, इसको मैन्यूब्रियम स्टर्नम भी बोलते हैं। देखो इन दोनों के बीच में, दो क्लेविकल के बीच में क्या प्रेजेंट होगा? इंटरक्लेविकुलर लिगामेंट प्रेजेंट होगा।
ठीक है, इंटरक्लेविकुलर लिगामेंट।
देखो अगर बीडीसी या कोई भी बुक आप फॉलो कर रहे हो ना, उसमें ये सारी चीज़ें मुश्किल से थोड़े से एक दो लाइन में कंप्लीट कर दिए, पर आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए इतना आपको पता होना चाहिए, इसीलिए मैं ये डायग्राम में फोकस कर रहा हूँ ताकि ये सारी चीज़ें आपको याद रहें। और इसके अलावा ये sternocleidomastoid muscle है, ठीक है। तो इसका कौन सा हेड यहाँ पर प्रेजेंट होगा? मैंने थोड़ा इसको इधर ड्रॉ करना चाहिए था, पर ये इंटरक्लेविकुलर लिगामेंट है, इसीलिए मैंने थोड़ा इसको ऐसे ड्रॉ किया। यहाँ पर sternal head of sternocleidomastoid present होगा, ठीक है। और एक लास्ट कंटेंट देखो, ये एंटीरियर जुगुलर वेन है जो यहाँ पर देखो एंटीरियर
जुगुलर वेन, ठीक है, और ये बीच में जुगुलर वीनस आर्च फॉर्म कर रही है, ठीक है,
जुगुलर वीनस आर्च फॉर्म कर। तो देखो अगर कोई पूछे ना कि ये सुप्रास्टर्नल स्पेस के कंटेंट कौन कौन से है, तो एक interclavicular ligament, sternal head of sternocleidomastoid और जुगुलर वीनस आर्च प्रेजेंट है। एंटीरियर जुगुलर वेन मत बोलना, ठीक है। और यहाँ पर लिम्फ नोड भी प्रेजेंट होता है, पर वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं, ठीक है, तो उसे इग्नोर कर सकते हो। देखो अब सुप्रा क्लेविकुलर स्पेस को समझने से पहले देखो ये क्लेविकल है, यहाँ से फेशिया ऐसे आया और स्प्लिट हो गए, तो इसको देखना है तो ऐसे साइड से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको साइड से देखने के लिए ये क्लेविकल के थ्रू कट सेक्शन है, ठीक। और यहाँ पर एक मसल प्रेजेंट है, सबक्लेवियस मसल, जो कि हम अपर लिम्ब में डिस्कस करेंगे, अभी अपर लिम्ब हमारा डिस्कस करना बाकी है। और ये पेक्टोरलिस मेजर मसल है। सबक्लेवियस मसल को जो फेशिया कवर करेगा उसका नाम क्लेवी पेक्टोरल फेशिया है, ठीक है। और इन्वेस्टिंग लेयर ऐसे आए और ऐसे स्प्लिट हो गए, ठीक है। तो ये स्पेस फॉर्म हुई ना, इसको सुप्रा क्लेविकुलर स्पेस बोलते हैं। यहाँ से दो मेन स्ट्रक्चर्स पास हो गए, एक तो
ये है external jugular vein,
external jugular vein pass होगी और, और एक्सटर्नल जुगुलर वेन के अलावा
सुप्रा क्लेविकुलर नर्व प्रेजेंट, ठीक है।
सुप्राक्लेविकुलर स्पेस के दो ही कंटेंट है, एक एक्सटर्नल जुगुलर वेन और सुप्राक्लेविकुलर नर्व। देखो इसके रिलेटेड एक क्लिनिकल एनाटॉमी भी है कि यहाँ पर एक्सटर्नल जुगुलर वेन अगर पंचर हो गई ना किसी भी बाहर की इंजरी से, जैसे कि नाइफ से कोई हिट कर दे या ऐसा कुछ, तो देखो ये इन्वेस्टिंग लेयर है, ये इसको कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं होने देगी, और अगर कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं होने देगी तो एयर एम्बोलिज्म का चांस बहुत बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट याद रखना, क्लिनिकल एनाटॉमी में लिखने काम आएगा। देखो अब इन्वेस्टिंग लेयर हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है, एक बार लास्ट में देख लेते हैं इन्वेस्टिंग लेयर कौन कौन से स्ट्रक्चर को इनक्लोज कर रहा है। ये दो मसल को एनक्लोज कर रहा था, sternocleidomastoid और trapezius, ये ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ नेक में हमने देखा। फिर दो ग्लैंड को एनक्लोज कर रहा था, पैरोटिड ग्लैंड और सबमेंडिबुलर ग्लैंड, इनके हमने दो अलग अलग फिगर्स भी ड्रॉ किए थे। फिर दो स्पेसेस फॉर्म कर रहा था, सुप्रास्टर्नल स्पेस और सुप्राक्लेविकुलर स्पेस, और दो लिगामेंट फॉर्म कर रहा था। देखो ये स्टाइलोमेंडिबुलर लिगामेंट तो देख लिया हमने, ये सेपरेट कर रहा है दोनों ग्लैंड्स को, पर स्पिनोमेंडिबुलर लिगामेंट अभी समझ में नहीं आएगा, वो आगे जैसे हेड एंड नेक हम कंप्लीट करते जाएंगे ना वैसे समझ में आ जाएगा, ठीक है। और दो पुलीज फॉर्म करेगा। देखो पुलीज मतलब क्या होता है, मसल्स हैविंग टू बेलीज, और ऐसे दो ही मसल है, ठीक है, डाइगेस्ट्रिक मसल और ओमोहायॉइड मसल। देखो इलेवन ट्वेल्थ में जब न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन पढ़ते हो तब पुली वाले क्वेश्चंस देखते हो कि दोनों अलग अलग डायरेक्शन में अगर मसल्स की बेली प्रेजेंट होगी तो वो पुली की तरह एक्ट करेगी, और ये दो ही मसल है, डाइगेस्ट्रिक मसल और ओमोहायॉइड मसल। वो जैसे जैसे आगे कंप्लीट करेंगे वैसे पता चल जाएगा। देखो वीडियो ऑलरेडी थोड़ी बड़ी बन चुकी है, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि pre tracheal layer, pre vertebral layer और कैरोटिड शीट नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करें, ठीक है। और आपको इसके नोट्स बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेरी telegram channel की लिंक दे दी है, वहाँ पर जाके आपको सारे लेक्चर की नोट्स मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इन्वेस्टिंग लेयर अच्छे से समझ में आया हो। इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ना क्योंकि यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट क्वेश्चन है, ठीक है। Thank you so much.